अस्सलाम वालेकुम everyone, I hope you are all doing well. आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे LLC क्रिएशन पर। हम लोग किस तरह से Florida के स्टेट में जो है वो LLC को फाइल कर सकते हैं। सो, बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है, आप लोग एंड तक देखिएगा वीडियो को, और हो सके तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें और hit the bell icon. So चलें स्टार्ट करते हैं video. First of all we have to move on Google dot com. जो है वो हम लोगों ने एक वेबसाइट ओपन करनी है। उस वेबसाइट का लिंक जो है वो ये है, आप लोगों ने इधर से लिखना है डॉस डॉट माई Florida, ये लिंक नीचे आ गया, dot my Florida dot com forward slash Sunbiz. इस जो है वो लिंक पे आप लोगों ने आना है और उसके बाद जो है वो हमें जो Florida स्टेट डिपार्टमेंट की जो है वो एक ऑफिशियली वेबसाइट जो है वो हमें मिल जाएगी, ठीक है, अपनी वेबसाइट जो है उनकी। तो इस पे जो है वो फर्स्ट वाले लिंक पे इस पे ही मैंने क्लिक करना है और उसके बाद जो है वो हमारे पास एक डैशबोर्ड जो है वो ओपन हो गया है, जो कि दिखने में बहुत कॉम्प्लिकेटेड लग रहा है, लेकिन जो इसको यूज़ करना बहुत ही आसान है। तो हमने सबसे पहले जो है वो आ जाना है स्टार्ट ए बिजनेस पे, और यहाँ पे जब हम अपना माउस जो है वो हॉरर करेंगे तो उसके बाद जो है वो हमारे पास आ जाएगा लिमिटेड लाइबिलिटी कंपनी का ऑप्शन है जी। हमने इन बाकी सारे ऑप्शंस को नहीं देखना, हमने जो है वो लिमिटेड लाइबिलिटी कंपनी जो है वो इस पर क्लिक कर देना है सिंपली, और यहाँ से जो है वो हम लोगों के पास ये वाला डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। और इस डैशबोर्ड में जो है वो इधर से जो है वो उन्होंने हमारा जो नेक्स्ट स्टेप होगा वो इधर से शुरू होगा, इधर से हम क्लिक करेंगे। लेकिन उससे पहले जो है वो आप लोग नीचे वाली जो सारी उनकी जो है वो इंफॉर्मेशन दी हुई हैं वो आप लोग अच्छे से उसको रीड कर लें, ताकि अगर आप लोग पहली बार इसको बनाने जा रहे हैं तो आप लोगों को जो है वो काफ़ी ज़्यादा जो है इस चीज़ का नॉलेज होना चाहिए कि मैं बनाने जा रही हूँ LLC या बनाने जा रहा हूँ तो मुझे क्या क्या चीज़ें रिक्वायर्ड होंगी, उनके जो है वो पेमेंट का क्या सिस्टम है, वो क्या जो कह लें कि पेमेंट मेथड जो है वो एक्सेप्ट करते हैं क्या नहीं करते, और क्या क्या जो है वो हमें सर्विसेज इसमें अवेलेबल होंगी। तो सारी चीज़ें जो है वो आप लोगों को इसमें जो है वो उन्होंने प्रोवाइड की हुई हैं, तो आप लोग इसको अच्छे से पहले रीड कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद नीचे जो है उन्होंने अपनी सर्विसेज बताई हुई हैं कि जो LLC हम क्रिएट कर रहे हैं तो उसमें सर्विस जो होगी ये होगी, और उसके बाद जो है वो उन्होंने अपनी प्राइसेस जो है वो भी बताई हुई हैं, ठीक है। तो इसके बाद जो है वो अभी हम लोग जाते हैं ऊपर और इधर जो है वो हम लोग क्लिक करते हैं फाइल और correct Florida LLC articles of organisation, इस पर हम लोगों ने क्लिक करना है। उसके बाद जो है वो हमारा प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। अब हमसे जो है वो ये डैशबोर्ड आ गया, इधर से जो है वो डिस्क्लेमर में उन्होंने बताया हुआ है हमारे लिए कुछ चीज़ें कि आप लोग जो हैं अगर आप लोग करेक्ट जो है वो चीज़ें जो है वो फाइल कर लेते हैं तो ठीक है, अदरवाइज़ अगर आप लोगों का कह लें कि एक बार ठीक तरह से पुट नहीं करते तो दोबारा जो है वो उसको ठीक करने के जो है वो चांसेस कम होते हैं, ठीक है। तो वो उस लिहाज से उन्होंने थोड़ा बहुत अपना डिस्क्लेमर बताया हुआ है। उसके बाद जो है वो हमारे पास नीचे ऑप्शन है जो ये मेन चीज़ें हैं जो हमारी देखने वाली। अभी जो है वो ये चीज़ें उन्होंने क्यों बताई हुई हैं, ताकि हमें जो है वो पता हो कि हम लोग जो है वो उसको हमें जो है वो करेक्ट कर रहे हैं, हमारा जो पहले से अपनी हमारी कंपनी है उसमें कुछ चीज़ें हमने जो है वो करेक्ट करनी है, तो उसके लिए जो है वो हम लोग अप्लाई कर रहे हैं, या फिर हमने एक न्यू आर्टिकल जो है वो उस पर जा रहे हैं, एक न्यू LLC फाइल करनी है, तो उसके लिए उन्होंने दो ऑप्शन दिए हुए हैं। हमने obviously file article of organisation पे जाना है, तो इसलिए हम इधर से जिनकी जो है वो एग्री कर देना इनकी जो जो भी उनकी पॉलिसीज़ वगैरह हैं। उसके बाद जो है वो स्टार्ट न्यू फाइलिंग पे जाना है। एंड नेक्स्ट जो है वो हमारे पास ये हमारा एक फॉर्म जो है वो हमें शो होगा। काफ़ी लंबा फॉर्म दिख रहा है, लेकिन इसमें हमने सारी चीज़ें जो है वो फिल नहीं करनी, इसमें जो है वो हमने मेन मेन चीज़ें फिल करनी है जो हमें रिक्वायर्ड होंगी, ठीक है, जो कि हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, वो चीज़ें हमने फिल करनी है इसमें। उसके बाद जो है वो उन्होंने बताया Florida limited liability company filing है, उसमें जो है वो if an effective date is required for this filing enter here. तो इफेक्टिव डेट जो है ऑब्वियसली हमारी स्टार्ट होगी जब से हम जो है वो इसको फाइल कर रहे होंगे, ठीक है, तो वो आज से ही जो है वो हमारी इफेक्टिव डेट जो है वो ऑब्वियसली स्टार्ट हो जाएगी। उसके बाद जो है वो रिक्वायर्ड फाइलिंग फ़ीस जो है वो उनकी वन ट्वेंटी फाइव डॉलर है। उसके बाद जो अदर कॉस्ट अलग जो है वो थोड़ी बहुत हमें सर्विसेज दे रहे हैं कि आप लोग अगर सर्टिफिकेट ऑफ स्टेटस लेना चाहते हैं तो उसके लिए जो है वो ये ऑप्शनल है, ऑब्वियसली हम इसको जो है वो अगर चाहें तो इसको स्किप भी कर सकते हैं। तो अगर आप लोग जो है इसको लेना चाहते हैं तो आप लोग इसको जो है वो क्लिक कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद अगर सर्टिफाइड कॉपी भी आप लोगों को चाहिए तो वो भी आप लोग क्लिक कर सकते हैं, लेकिन मुझे नहीं चाहिए, मैं इसको अनटिक ही रहने दूंगी। उसके बाद जो है वो हमारा लिमिटेड लायबिलिटी कंपनी नेम आ जाता है, तो उसमें ऑब्वियसली जो है वो आप लोगों का नेम तो आप लोगों ने पहले से सिलेक्ट किया होगा, क्योंकि हमें जो है वो इसी तरह से तो नहीं बैठ सकते ना कि हमने फॉर्म ओपन कर लिया और अब हम सोच रहे हैं कि हमने क्या नेम देना है, और इस तरह से ऑब्वियसली होता भी नहीं है। हमने जब भी LLC को फॉर्म करना है तो उसके लिए प्रॉपर जो है वो हमें इसी के जो हमारा इसका Florida जो सनबीज़ का जो है इस पर जो है वो इसकी वेबसाइट जो है इस पर जो है वो हमें मिल जाती है ये फैसिलिटी कि हम लोग जो है वो नेम सर्च कर सकते हैं जो ऑलरेडी रजिस्टर नहीं होंगे, ठीक है, LLC का नेम। तो वो हमें ऑब्वियसली जो है वो हमारी लास्ट वीडियो में हम लोगों ने देखा था, तो वही नेम जो है वो मैं इधर लगा दूँगी, और आप लोग चाहें जो भी नेम जो है वो लगा सकते हैं जो आप लोगों ने पहले से कह लें कि देखा होगा, सर्च किया होगा। उसके बाद प्रिंसिपल प्लेस ऑफ बिजनेस, तो इसमें जो है वो प्रिंसिपल प्लेस ऑफ बिजनेस का क्या मतलब है, मीन्स के वो ऐसी जगह का जो वो एड्रेस हमसे मांगे जहाँ पे जो है वो हम लोग स्टेट पे जो भी जगह है उस पर जो है वो हम लोग अपना LLC जो है वो फॉर्म करने जा रहे हैं। तो यहाँ पे ऑब्वियसली जो है वो हम Florida में करने जा रहे हैं, तो हम अपना Florida का एड्रेस जो है वो इधर पुट करेंगे। एड्रेस में जो है वो street address, city, state wise, country और जिप कोड वगैरह ये सारा कुछ हम इधर ऐड करेंगे। जो हमने परचेज़ किया होगा या फिर जो हमने रजिस्टर्ड, अगर काफ़ी लोग जो होते हैं वो रजिस्टर्ड एजेंट का जो है वो यूज़ कर रहे होते हैं तो आप लोग वो भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ये जो है वो कह लें कि रिकमेंडेड नहीं है। आप लोग जो है वो एड्रेस परचेज़ करें अलग से, यही रिकमेंडेड है। तो आप लोग वही एड्रेस इसमें लगाएंगे जो एड्रेस जो है वो आप लोगों ने USA का परचेज़ किया होगा, ठीक है। उसके बाद हमसे पूछ रहे हैं कि ये जो मेलिंग एड्रेस है ये आप लोग बताएं कि आप लोगों का वही है मेलिंग एड्रेस जो आप लोगों ने ऊपर बताया है। सो ऑब्वियसली हम लोग इसको सेम ही रहने देंगे, जो हमारा मेलिंग एड्रेस है और हमारा जो ऊपर प्रिंसिपल एड्रेस है, ठीक है, तो वो हमारा सेम होगा, तो इसलिए जो है वो हम इधर से टिक कर देंगे उधर से जो अगर हमने ऐड किया होगा तो।
उसके बाद है name and address of registered agent. तो रजिस्टर्ड एजेंट में जो है वो हम लोग इंडिविजुअल भी आ जाता है कि हम लोगों ने अगर किसी का जो है वो एड्रेस यूज़ किया तो ठीक है। उसमें जो है वो हम लोग इधर से लास्ट नेम और उसके बाद फर्स्ट नेम, ये उल्टा उन्होंने दिया हुआ है लास्ट नेम फर्स्ट नेम, उसके बाद जो है वो इसे छोड़ के और इधर जो है वो हम अपना लिख सकते हैं जो भी हमने लिखना है टाइटल में, ठीक है। और इसके अलावा जो है अगर ये आप लोग नहीं देना चाहते तो उसके अलावा जो है वो आप लोग इधर business to serve as a registered agent, ठीक है। तो इसके अलावा हम जो है वो हमारा जो बिजनेस नेम होगा, मींस के जिससे कोई भी कंपनी है जहाँ से हम लोग एड्रेस परचेज़ कर रहे हैं या रजिस्टर्ड एजेंट परचेज़ किया है, तो हम लोग उसका भी जो है वो एड्रेस यहाँ पे लिख सकते हैं, ठीक है। सो वो सारा जो एड्रेस हम इधर से लिखेंगे। उसके बाद जो है वो इधर से रजिस्टर्ड एजेंट का नेम होगा, वो भी जो है वो कोई भी नेम जो होगा वो हम इधर से लिख देंगे, ठीक है। ये जो है वो ये हमें नहीं चाहिए, हम इसको स्किप कर देंगे। उसके बाद है नोटिस ऑफ एनुअल रिपोर्ट, इसको भी हमने यहाँ से correspondence name and email address, ये हमें जो है वो चाहिए होगा, हमने इधर से जो है वो पुट करना है ज़रूर, ठीक है। सो इसमें जो है वो हम लोगों ने जो भी बंदा या बंदी जो है वो फाइल कर रही है LLC, ठीक है, तो वो उसमें जो है वो अपने ईमेल, अपना नेम और यहाँ पे जो है वो एंड पे इलेक्ट्रॉनिक सिग्नेचर जो है वो लिख देंगे, ठीक है। सो ये होगा जी, आप लोग अपना नेम लिखेंगे, इधर दोबारा से री एंटर जो है वो ईमेल कर देंगे और यहाँ से हो जाएगा। उसके बाद है हमारा name and address of person authorise to manage LLC। तो इसमें हमारा हमने ये लिखना है कि जो बंदा इस LLC को जो है वो इसका कह लें कि ऑनर है उसका नेम लिखना है हमने, ठीक है। तो वहाँ पे जो है वो हमने उसका एड्रेस और नेम वगैरह लिखना है, ठीक है। ये हम इधर से लिख देंगे। एड्रेस जो है वो ऑब्वियसली वो हम अपना पाकिस्तानी एड्रेस नहीं यूज़ करते यहाँ पे, तो इसीलिए जो है वो हम लोग USA का जो एड्रेस हमने परचेज़ किया वो लिखेंगे और उसके अलावा नेम वगैरह जो है वो हम इधर से लिखेंगे उसका जिस बंदे के नाम पे LLC बन रही है, ठीक है। और यहाँ पे एमजीआर मैनेजर और या फिर ऑथराइज मैनेजर, तो इसमें जो है वो हम लोग एमबीआर जो है वो सिलेक्ट करें। तो यहाँ पे ये है कि जिस तरह से कोई बड़ी कंपनी एक चाइल्ड कंपनी फॉर्म करना चाह रही है, ठीक है, सो ये उसी लिहाज से कह रहे हैं कि अगर आप लोग कोई कंपनी वाइज कर रहे हैं काम, ठीक है, कि एक कंपनी है, ठीक है, वो किसी और सब्सिडरी कंपनी को जो है वो फॉर्म करना चाह रही है, तो उसके लिहाज से कि आप लोग फिर अपनी कंपनी का नेम लिखेंगे और उसके बाद जो है वो उसका आगे जो है वो डाटा प्रोवाइड करेंगे। लेकिन अगर आप लोग इंडिविजुअल हैं तो फिर ऑब्वियसली फिर अपना नेम लिखेंगे, अपना एड्रेस वगैरह लिख के जो है वो इसको फाइल कर देंगे। और बाकी जो चीज़ें हैं ये हमें नहीं रिक्वायर्ड, क्योंकि हम लोग जो है वो इंडिविजुअली काम कर रहे हैं, हम जो है वो काफ़ी ज़्यादा पार्टनर नहीं है, जो कि काफ़ी कंपनीज ऐसे भी बना लेते हैं कि जिसमें जो है वो एक से ज़्यादा बंदे जो हैं वो ऐड होते हैं, तो हम लोग इस तरह से नहीं कर रहे हैं, हम लोग इंडिविजुअली जो है वो LLC क्रिएट कर रहे हैं, तो उसके लिए जो है वो हम अपना नेम ही सिर्फ लिखेंगे, उसके अलावा जो है वो बाकी चीज़ें ये सारे जो है वो स्किप कर देंगे। उसके बाद जो है वो हम लोग कंटिन्यू कर लेंगे। तो अभी मैं सारी चीज़ों को फिल करके फिर आप लोगों को दिखाती हूँ कि किस किस तरह से जो है वो कौन कौन सी चीज़ें हम लोगों ने फिल करनी है। जो जो डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड थे मैंने सारे डॉक्यूमेंट्स को फिल कर लिया है। डेट जो है वो मैंने इधर लगा दी है। उसके अलावा जो है वो मैंने इसको भी सर्टिफिकेट ऑफ स्टेटस जो है इसको भी टिक कर दिया है। और सर्टिफाइड कॉपी ये मुझे नहीं चाहिए थी, मैंने इसको अनटिक रहने दिया। उसके बाद लिमिटेड लायबिलिटी कंपनी का नेम भी मैंने लिख दिया है एंड then जो है वो एड्रेस और स्ट्रीट एड्रेस वगैरह ये सब कुछ भी मैंने लगा दिया है, ठीक है। जो मैंने एड्रेस परचेज़ किया हुआ है वो एड्रेस मैंने लगा दिया यहाँ पे। और मेलिंग एड्रेस भी हमारा सेम होगा, name and address of registered agent जो है वो आप लोग कोई भी लिख सकते हैं। मैंने जो है वो मेरा जो एड्रेस मैंने परचेज़ किया था वही एड्रेस लगा दिया और उसके बाद जो है वो यहाँ पे मैंने लगा दिया है रजिस्टर्ड एजेंट का जो है वो नेम लगा दिया है एंड उसके बाद जो है वो business to serve as a registered agent, इसमें जो है वो हमें रिक्वायर होता है कि आप लोग या तो ये जो है ये फिल कर दें या फिर ये जो है फिल कर दें, ठीक है। तो मैंने जो है वो ऊपर वाला फिल कर दिया है और उसके बाद जो है वो मैंने इसका एड्रेस भी पुट कर दिया है। उसके बाद जो है वो मैंने इधर सिग्नेचर जो है वो सिग्नेचर में उसका नेम ही लिख दिया है एंड इसको मैंने स्किप कर दिया है, ये जो है वो नहीं चाहिए। उसके बाद है correspondence name and email address. So इसमें जो है इसलिए हमें अपना नेम लिखना था, जो भी बंदा या बंदी LLC फॉर्म कर रहा है या तो उसका जो है वो नेम लिखना था और हमें ईमेल भी उसी की चाहिए थी जिसमें हमारी जो है वो आगे मेल आएगी, हमारी LLC की फ़ाइल जो है वो आप लोगों का कह लें कि वो प्रोसेस स्टार्ट हो गया, ठीक है। तो उसके लिए जो है ऑब्वियसली हमें मेल आना है, तो मेल जो है वो आप लोगों ने जो है वो रियल ईमेल जो है वो इधर लगानी है, ठीक है। उसके बाद मैंने जो है वो अपना नेम लगा दिया है एंड then जो है वो हमसे पूछा है name and address of person authorise to manage LLC। तो उसमें भी जो है वो मैंने आप लोगों को बताया था कि M A M B R हमने सेलेक्ट करना है, उसके बाद नेम वगैरह ऐड कर देना है, उसके बाद एड्रेस ऐड करना है। एड्रेस जो आप लोगों ने पहले से परचेज़ किया होगा वो एड्रेस ऐड करना है। और ये सारी चीज़ें जो हैं ऑब्वियसली हम लोग जो हैं वो इंडिविजुअली वर्क कर रहे हैं, कोई भी यहाँ पे ऐसा सीन नहीं है कि कोई भी बड़ी कंपनी जो है वो एक सब्सिडरी कंपनी को जो है वो फॉर्म कर रही हो। तो इसी लिहाज से जो है वो मैंने जो है वो इसको स्किप कर दिया है और देन जो है वो हम लोग मूव ऑन होते हैं नेक्स्ट स्टेप पे। अभी नेक्स्ट जो है वो हमें वो पूछेगा कि आप लोग इसको जो है वो अच्छी से देख लें, अच्छे से देख लें कि जो भी आप लोगों ने डॉक्यूमेंट्स जो है वो फिल किए हैं, तो इसमें जो है वो आप लोग दोबारा से देख लें कि स्टेट वगैरह आप लोगों ने ठीक दिया है, एड्रेस ठीक दिया है, रजिस्टर्ड एजेंट का जो है वो नेम वगैरह वो सब ठीक है। तो जो भी डॉक्यूमेंट हमने दिए हैं तो वो हम लोग देखेंगे कि ये ठीक है या नहीं। तो मैं कहती हूँ कि ऑब्वियसली ठीक है। हम लोग यहाँ से जो है वो वेरीफाई करने के बाद कंटिन्यू कर देंगे एंड देन जो है वो हमसे अब वो वेरीफाई करवाएगा कि आप लोगों के इतने जो है वो पैसे बन रहे हैं कह लेंगे, ठीक है। इतने चार्जेस जो है वो आप लोगों ने पे करने होंगे कि आप लोग पे कर सकते हैं, ठीक है। और ट्रैकिंग नंबर वगैरह भी हमें जो है वो इधर से प्रोवाइड कर देगा, डॉक्यूमेंट ट्रैकिंग नंबर, ठीक है। सो उस लिहाज से आप लोग देख लें इसको, ठीक है, कि आप लोगों ने जो है वो कौन सा सेलेक्ट किया हुआ है वहाँ से कि कितनी प्राइसेस सेलेक्ट की हुई हैं, ठीक है। सो, इनका अच्छा यही है तरीका कि आप लोगों को बार बार जो है वो चेकआउट करने को मिल जाता है कि हमें जो है वो अगर कोई मिस्टेक का, का कह लें कि इधर कोई रह नहीं जाता हमें बहाना कि हमारी मिस्टेक होगी, क्योंकि हमें बार बार जो है वो चेक करवा रहा होता है कि आप लोगों का जब हम लोगों ने डॉक्यूमेंट सारे फिल कर लिए हैं तो उसको आगे कंटिन्यू करने के लिए भी हमें वो चेकआउट करने का ऑप्शन देता है कि आप लोग अच्छे से अपने डॉक्यूमेंट्स जो है वो पढ़ लें कि आप लोगों ने जो भी हमें डाटा प्रोवाइड किया वो सारा जो है वो ठीक है। सो ऑब्वियसली जब हम उसको रीड करते हैं अगर कोई मिस्टेक हो भी तो फिर हम देन जो है वो क्लियर कर लेते हैं उधर से ही, ठीक है। और देन प्राइसेस हैं, प्राइसेस भी हमें दिखा रहे हैं, तो प्राइसेस भी अगर हम कह लेंगे इसके साथ ईजी फील कर रहे हैं तो हमें जो है वो इसको कंटिन्यू करेंगे एंड देन जो है वो हमसे हमारे क्रेडिट कार्ड की पेमेंट वगैरह का पूछेंगे कि आप लोगों ने जो है वो क्रेडिट कार्ड से पे करना है, ठीक है, इतना पे करना है, ठीक है। तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद जो है वो हमें क्रेडिट कार्ड का नंबर वगैरह जो है वो ऐड करना होगा। सो, यहाँ पे जो है वो मैंने क्रेडिट कार्ड का नंबर वगैरह हमने ऐड करना है और यहाँ पे अपना कंट्री वगैरह सेलेक्ट कर लें, जो भी कंट्री है। ऑब्वियसली यहाँ पे हम जो ऐसे सेलेक्ट नहीं करेंगे, हम लोग पाकिस्तान ही सेलेक्ट करेंगे। और उसके बाद जो अपना नेम वगैरह ऐड करेंगे, last name, first name, address वगैरह जो भी आप लोगों का रेजिडेंशियल एड्रेस है, ठीक है। और ये सारा एड्रेस ऐड करने के बाद और ईमेल भी ज़रूरी है, ईमेल भी आप लोगों ने ऐड करनी है। उसके बाद नेक्स्ट कर देंगे। नेक्स्ट जब करेंगे तो उसमें जो है वो हमारा जो LLC की जो है वो हमारा फाइल का जो प्रोसेस है वो शुरू हो जाएगा, ठीक है। सो इसमें जो है वो हमें कम से कम जो है वो आठ दिन लग जाते हैं, ठीक है। लेकिन अप्रोक्सीमेटली जो है वो आप लोग पंद्रह दिन का रखें कि इतना भी लग जाते हैं। सो, यही था प्रोसेस। आप लोगों को मकसद यही था कि आप लोग, ताकि जो बंदा न्यू है, जो देखना चाह रहा है कि जिसे अभी तक जो है वो इस चीज़ का नॉलेज नहीं है कि LLC किस तरह से क्रिएट की जाती है, और जिसे पता है लेकिन उसने अभी तक जो है वो इसको ट्राई नहीं किया, तो आप लोग इसको ज़रूर कह सकते हैं, खुद ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। सो, इतना मुश्किल नहीं है ये, आप लोग जो है वो खुद भी LLC जो है वो बना सकते हैं। सो नेक्स्ट जो हमारी वीडियो होगी उसमें जो है वो हम EIN नंबर के लिए जो है वो अप्लाई कर रहे होंगे। सो uh, अभी तक के लिए जो है वो हमें uh, इतना ही था, LLC को uh, जो है वो फॉर्म जो है उसको फाइल करना था। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। uh, इस वीडियो में जो है वो आप लोगों को किसी भी चीज़ में कोई भी मिसअंडरस्टैंडिंग हो, कोई चीज़ की समझ ना आ रही हो, तो आप लोग कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, अपनी क्यूरी जो है वो बता सकते हैं कि फिर मैं आप लोगों को रिप्लाई कर दूँगी, ठीक है। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep learning and keep explore. अल्लाह हाफिज़।